बुध्ध हमारे सूर मंडल का सबसे छोटा गुरह है। ये प्रिथवी की तरह एक पत्थरीला गुरह है। हालांकि बुध्ध बहुत ज्यादा गर्मी और ठंड वाला गुरह है। बुध्ध हमारे चांद जैसा दिखता है। इसकी सतह क्रेटर्स से ढकी हुई है। ये क्रेटर्स क्षुद्र ग्रहों और धूम केत्वों के टकराने से बने थे। बुद्ध एक आकर्शक ग्रह है। ये हमारे सौर मंडल की विशालता और विविधता की याद दिलाता है। बुद्ध सूर्य का सबसे निकट्तम ग्रह है। ये सूर्य की परिक्रमा औसतन 36 मिलियन मील की दूरी पर करता है। इतने करीब होने की वज़ह से बुद्ध बहुत गर्म है। बुद्ध की सतह का तापमान दिन के समय 800 डिग्री फारेन हाइट तक पहुँच सकता है। ये भीशन गर्मी सूर्य की तेज किरनों के कारण होती है। रात में तापमान बहुत तेजी से गिर जाता है। ये माइनस 290 डिग्री फारेन हाइट तक गिर सकता है। तापमान का इतना बड़ा अंतर हमारे सौर मंडल में सबसे बड़ा है। सूर्य के चारों और बुद्ध की इतनी नजदी की कक्षा इसे पृत्वी से देखने के लिए एक कठिन ग्रह बनाती है। ये विशेशताएं एक हिंसक अतीत का संकेत देती हैं। बुद्ध पर हुए बड़े-बड़े टकरावों ने इसकी सतह को आकार दिया है। बुद्ध की सबसे प्रमुख विशेशताओं में से एक कैलोरिस बेसिन है। ये बेसिन बुद्ध के भूगरभिय इतिहास का एक महत हिस्सा है। ये विशाल इंपक्ट क्रेटर 960 मील व्यास में फैला हुआ है। इसकी विशालता और गहराई इसे बुद्ध की सतह पर एक अध्वितिये विशेशता बनाती है। कैलोरिस बेसिन बुद्ध के इतिहास की शुरुआत में किसी क्षुद्र ग्रह या धूम उसे हुई एक बड़ी टककर का प्रमान है। ये टककर इतनी शक्तिशाली थी कि इसने बुद्ध की सतह को हमेशा के लिए बदल दिया। इस प्रभाव का ग्रह पर वैश्विक प्रभाव पड़ा होगा। इसने बुद्ध की सतह पर गहरे निशान छोड़े हैं। बुद् की सतह पर ये परिवर्तन इसे एक अदवितिय और रहच सिमयग्रेह बनाते हैं। भाग चार पतली हवा — लगभग न के बराबर वयूमंडल बुध्ध ग्रह का वायुमंडल इतना पतला है कि यह लगभगन के बराबर है पृत्वी के घने वायुमंडल की तुलना में बुध्ध का वायुमंडल बहुत ही कमजोर है बुध्ध की सतह पर तापमान में भारी उतार चड़ाव होता है गर्मी को रोकने के लिए घने वातावरण के बिना बुद्ध की सतह दिन और रात के बीच भारी तापमान परिवर्तन का अनुभव करती है दिन में तापमान बहुत अधिक हो सकता है जबकि रात में यह बहुत कम हो जाता है जो थोड़ा बहुत वायूमंडल मौजूद है उसे एक्सोस्फियर कहा जाता है यह एक बहुत ही पतली परत है यह एक्सोस्फियर सोडियम, पोटेशियम और अन्य तत्वों से बना है यह तत्व बुद्ध के वायूमंडल में पाए जाते हैं इन तत्वों को सौर हवा लगातार उड़ा रही है सौर हवा बुद्ध के वायूमंडल को प्रभावित करती है सौर हवा सूर्य से निकलने वाले आवेशित कणों की एक धारा है ये करण बुद्ध की ओर आते हैं, ये लगातार बुद्ध को हिट करता है और इसके कमजोर वातावरण को छीन लेता है, बुद्ध का वायू मंडल सौर हवा के कारण और भी पतला हो जाता है भाग पांच, तेज यात्री, एक साल से लंबा एक दिन, बुद्ध का समय के साथ एक अनोखा रिष्टा है, ये अपनी धुरी पर बहुत धीरे धीरे घूमता है, एक चक्कर पूरा करने में उन पचास प्रिथवी दिन लगते हैं, हाला कि बुद्ध सूर्य की परिक्रमा बह बुद्ध पर एक वर्ष से अधिक लंबा होता है, जो कि सूर्य के चारों और एक परिक्रमा है, ये अजीबो गरीब घटना बुद्ध के धीमे घूर्णन और तेज कक्षिय गति के संयोजन के कारण है, भाग, छै, बहुत ज्यादा गर्मी और ठंड वाला ग्रह, बुद् ये सबसे छोटा ग्रह है, सूर्य के सबसे निकट है, और इसमें दिन के तापमान में सबसे बड़ा अंतर होता है, बुद्ध का एक दिन पृत्वी के 176 दिनों के बराबर होता है, इसकी सतह क्रेटर से धकी हुई है और इसका वायू मंडल लगभग ना के बराबर है, वाय विषेष्टाएं हैं जो विग्यानिकों को आकरशित करती है, ये हमारे सौर मंडल के गठन और विकास में बहुमूल्य अंतर दिर्ष्ट प्रदान करता है, बुद्ध के अध्ययन से हमें यह समझने में मदद मिलती है, कि ग्रह कैसे बनते और विकसित होते हैं, बुद्ध बुद्ध की सतह पर बर्फ के संभावित संकेत भी मिले हैं, जो और भी रोचक है, जैसे जैसे हम अपने सौर मंडल का पता लगाना जारी रखेंगे, बुद्ध नी संदे हमें आश्चर्य चकित और उत्सुप करता रहेगा, इसके बारे में हर नई खोज हमें और अधिक जानने के लिए प्रेगित करती है, इसके रहस से खुलने की प्रतीक्षा कर रहे हैं, बुद्ध के अनवेशन से हमें ब्रह्मांड के कई अनसुल्जे सवालों के जवाब मिल सकते हैं